हेलो दोस्तों, अगर आप वीवो का मोबाइल यूज करते हो तो Vivo Mobile की बहुत ही कमाल की सीक्रेट सेटिंग के बारे में मैं आपको बताने वाला हूं। और यकीन मानिए दोस्तों, इन सेटिंग के बारे में अभी भी 99% लोगों को नहीं पता है। लेकिन दोस्तों ये जो सेटिंग है बहुत ही गजब की सेटिंग है। अगर दोस्तों आप इन सेटिंग के बारे में जान लेते हो तो आप काफी ज्यादा चौंकने वाले हो। और दोस्तों आप जिस किसी के सामने इन सेटिंग को यूज करोगे तो वो भी 100% शॉक्ड हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों ये जो सेटिंग है बहुत ही गजब की सेटिंग है। तो दोस्तों मैं आपको यहाँ पे यूज करके दिखाता हूँ और आपको बताता हूँ इन सेटिंग का काम क्या है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख पा रहे होंगे मेरा फोन जो है अभी लॉक हो गया है। अगर मैं यहाँ पे दोस्तों ऐप को बनाता हूँ तो मेरे फोन में फेसबुक ओपन हो जाएगा, ठीक है। कुछ इस तरीके से अगर आप ऐप बनाओगे तो आपके फोन में फेसबुक ओपन हो जाएगा। और दोस्तों अगर मैं यहाँ पे डब्लू को प्रेस करता हूँ तो दोस्तों आप देखोगे मेरे फोन पे व्हाट्सएप ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने कई सारे शॉर्टकट को सेट करके रखा है। और दोस्तों अगर मैं यहाँ पे सी को बनाता हूँ तो मेरे फोन में डायलर ओपन हो जाएगा, जैसे कि आप देख पा रहे होगे, ठीक है। और दोस्तों अगर मैं यहाँ पे ई को बनाता हूँ कुछ इस तरीके से तो यहाँ पे मेरे फ़ोन का ब्राउजर ओपन हो जाता है। और भी दोस्तों बहुत सारे ऐसे शॉर्टकट हैं जो आप काफ़ी ज़्यादा चौंकने वाले हो, ठीक है। अगर दोस्तों मैं यहाँ पे फ़ोन को लॉक करता हूँ और आप इसको टाइम को देखना चाहते हो तो कुछ इस तरीके से करोगे तो आपके फ़ोन में ये जो इस तरीके से टाइम आ जाएगा। तो दोस्तों ऐसे बहुत कमाल कमाल के शॉर्टकट हैं जिनको यूज करके आप सामने वाले बंदे को काफ़ी ज़्यादा शॉक्ड कर सकते हो, काफ़ी ज़्यादा चौंका सकते हो। तो अभी दोस्तों बात करते हैं कि आप इन secret features को कैसे यूज कर सकते हो। तो इसके लिए दोस्तों आपको इस वीडियो को ध्यान से देखना होगा। तो ज्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको अपने वीवो के मोबाइल में सेटिंग को ओपन करना होगा। तो मैं यहाँ पे वीवो के फ़ोन में सेटिंग ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। सेटिंग ओपन करने के बाद दोस्तों आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और यहाँ पे दोस्तों आपको एक सेटिंग मिलेगी शॉर्टकट एंड एसेसिबिलिटी, ठीक है। इस पे आपको क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पे स्मार्ट मोशन वाला ऑप्शन मिलेगा जिस पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। इस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे ऊपर में एक ऑप्शन मिलेगा स्मार्ट बैक, ठीक है। इस पे क्लिक करेंगे और इस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके फ़ोन में कई सारी सेटिंग्स दिखाई देंगी, जैसे कि मैंने आपको यहाँ पे स्टार्टिंग में दिखाया था। तो यहाँ पे दोस्तों मैं आपको एक सेटिंग बता देता हूँ जो मैंने आपको स्टार्टिंग में नहीं दिखाई थी। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख पा रहे होंगे अगर आप अपनी स्क्रीन पे एम को बनाते हो तो आपके फ़ोन में म्यूजिक स्टार्ट हो जाता है। और दोस्तों गानों को नेक्स्ट करना चाहते हो तो कुछ इस तरीके से करोगे तो आपके फ़ोन में गाना नेक्स्ट हो जाएगा। अगर पीछे करना चाहते हो तो कुछ इस तरीके से करोगे तो आपके फ़ोन में जो गाना है पीछे हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों अब बात करते हैं और काफ़ी सारी सेटिंग है, जैसे कि आप देख पा रहे होगे, ये आप देख लेना। इसके अलावा दोस्तों मैं आपको और सेटिंग बता देता हूँ जो आपको अपने फ़ोन में यूज करनी है, ठीक है। तो यहाँ पे एयर ऑपरेशन मिलता है, इस पे क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों जैसे कि मैंने आपको दिखाया था टाइम वाला जो सेटिंग था वो यही है, ठीक है। ब्लैक स्क्रीन ग्लैंस पे अगर आप क्लिक करते हो तो आपके फ़ोन में जो सेटिंग टाइम वाली थी वो दिखाई देती है। और यहाँ पे दोस्तों आपको सेकंड ऑप्शन मिल जाता है एयर अनलॉक। तो अगर आप कुछ इस तरीके से करोगे तो आपका फ़ोन अनलॉक हो जाएगा।
तो यहाँ पे और भी सेटिंग है जो मैं आपको बता देता हूँ। इसके अलावा दोस्तों आपको यहाँ पे मिलती है स्मार्ट कॉल, तो यहाँ पे क्लिक करोगे। इस पे क्लिक करने के बाद सबसे पहले दोस्तों आपको इस सेटिंग को ओपन कर लेना है, आई मीन ऑन कर देना है, ठीक है। ऑन करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे चार सेटिंग्स दिखाई दे रही होंगी, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे। तो सबसे पहले सेटिंग की बात करते हैं स्मार्ट आंसर की। तो अगर दोस्तों आप इस सेटिंग को ऑन करके रखते हो तो इसमें होता क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। इसमें दोस्तों जब भी आपके फ़ोन पे कोई भी कॉल आती है तो आप अपने फ़ोन को जैसे ही अपने कान के पास ले जाओगे तो आपकी जो कॉल है ऑटोमेटिक आंसर हो जाएगी, आपको उठानी नहीं पड़ेगी, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे सेकंड सेटिंग की बात करते हैं, जैसे कि आप देख पा रहे हुए। इसका मतलब क्या है, अगर दोस्तों आप अपने फ़ोन पे हैंड फ्री पे बात कर रहे हो तो जैसे ही दोस्तों आप अपने फ़ोन को कान के पास ले जाओगे तो आपका फ़ोन जो है ऑटोमेटिक स्विच हो जाएगा, स्पीकर ऑफ होके एयर मोड पे आ जाएगा, आई मीन एयर वाले स्पीकर पे आ जाएगा, ठीक है। तो ये वो सेटिंग है। इसके अलावा दोस्तों आपको यहाँ पे तीसरी सेटिंग मिलती है स्मार्ट म्यूट। अगर दोस्तों आप इस सेटिंग को ऑन करके रखते हो तो जैसे ही दोस्तों आपके फ़ोन में कोई भी कॉल आती है तो वहाँ पे दोस्तों अगर आप अपने फ़ोन को कुछ इस तरीके से सेंसर के सामने करते हो तो आपका फ़ोन म्यूट हो जाएगा, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे चौथी सेटिंग की बात करते हैं वेव टू हैंड्स फ्री, ठीक है। अगर दोस्तों अपने फ़ोन को आपने रिसीव करके टेबल पर रखा हुआ है और आप चाहते हो उसको हैंड फ्री करना, तो कुछ इस तरीके से आप करोगे तो आपका फ़ोन हैंड फ्री हो जाएगा। तो ये थी कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग जिनके बारे में अभी भी काफ़ी लोगों को नहीं पता होगा, और कमेंट करके आप जरूर से बताना इन सेटिंग के बारे में आपको पता था कि नहीं। बाकी का ये सेटिंग आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस करना। तो मैं मिलता है किसी नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।